अजलो दोस्तो स्वागत है आप सब का इस वीडियो में आज की सिवीडियो में हम डिसक्स करने वाले हैं कि इस एलिवेशन की उपर प्लस इसका प्लान क्या होगा वह भी आपको 3D और 2D में दुनों दिखाएंगे प्लस इसकी कॉस्टिंग क्या होने वाली है वह भी आपको बताएंगे कि सबसे पहले हम बात करते हैं कि यह ब्लॉट का साइज क्या है यह प्लॉट जो हमने यह घर बनाया है इसका साइज इसनल यह 1825 यह जो आंद कवर किया सिर्फ यह वाला एरिया 1825 का है बाकी तीनों साइट से हमने वेंटिलेशन पर्पोस के लिए 30 फूट हुआ है और यह आप किसी भी फेसिंग में बना सकते हैं और यह हमने डिजाइन किया है अपने क्लाइंट जो करनाटक से बिलॉंग करते हैं गुरूपी डिस्टिक से वहां के लिए हमने यह बनाया है और वहां के लोगों का जो हम यह जो च्छत होता है वहां पे कोई च्छत के युट्राइजेशन नहीं होता है इसलिए कुछ इस तरीके के च्छत की रिक्वाइर्मेंट थी क्यूंकि वहां पे हैवी रेंड फॉलिंग हो दी है इसलिए ऐसा च्छत होना बहुत जरूरी है जिससे कि घर में सीलन वेगिर प्लस कि समस्या नहीं होते चलिए अब हम थोड़ा सा इलिवीशन का इसका देख लेते हैं कि क्या एलिवीशन है जो भी एलिवीशन है थोड़ा सा आप डिटेल में देखिए कि हमने जो सिर्फ साढ़े तेन फूट यह फ्रंट में निकालके प्रोजेक्शन निकालके बैलक प्लस यहां पर हमने थोड़ा सा एक अलग पत्थर यूज किया है और यहां पर एक अलग पत्थर यूज किया है यह अपने हिसाब से देख सकते हैं और साइड में जो है हमने एक पेंट कलर किया हुआ जिसमें ग्रूविंग डाल रखिए ग्रूविंग का कलर जो है वो प्लान में आपको समझ में आगा कि यह विंडो कहां पे जा रही है प्लस उसको प्रोजेक्ट करने के लिए हमने यहां पर एक रेक्टेंगल क्रिएट किया हुआ है आप चाहे तो सिर्फ इसके उपर एक छज्जा डाल सकते हैं ठीक है इस साइड भी आपका कुछ वैसा ही है अब हम बात करते हैं फ्रस्ट फ्लोर की तो फ्रस्ट फ्लोर में ज्यादा कुछ नहीं है आगे हमारी बैलकनी है जिसमें एलचे पुछ वॉल दोनों साइड में हमने दे रखे हैं प्लस बीच में रेलिंग है और आप इसको काफी अच्छे से यूज कर सकते हैं क्योंकि यह पूरा ओपन है और यहां पर हमने दोनों साइड में दो-दो कॉलम्स डाल रखें सरकल में कॉलम्स अब मानके चलिए यह फिर पाया उसके बाद हमने यह डिजाइन को थोड़ा सा इंप्रूफ करने के लिए यहां पर थोड़ा सा आर्क का यूज किया है आप देख अब बात आ जाती है इसके च्छत की तो हमने इसको दो लेयर्स में बनाये हैं पहला अपका यह पांच यह चेंच का आर्ची सी आगया उसके बाद एक दूसरा लेवल है जिसको हमने 3 ए 4 इंच रखा हुआ है इसमें क्या होगा ना कि जैसे ऐसे च्छत बनाते हैं तो उसमे हम एक drain board देते हैं चारो साइड से जिसे की बारिस का पानी उसे drain board से होके उसके pipe के साथ जो है अपका जहां पर water sump बना रखा है अपने rain what water harvesting tank वहहाँ पे जा सके तो यह गरारी आप as a groove भी यूज़ कर सकते हैं या फिर as a drain board भी यूज़ कर सकते हैं ठीक है अब हम बात करते हैं च्छत की तो च्छत का जो ऐसा taper जो slant वाला जो च्छत होता है ऐसा जाता तर आपका जैसे जहां पर पहाड़ी एरिया होते हैं जैसे हमारा गुजरात से लेक आपका किरला तक एक western घाट पड़ता है पूरा समंदर के side side में पूरा western घाट है उधर का अरिया पूरा पहाड़ी है प्लस आपका जहां पर भी पहाड़ है जैसे आपका नौर्थ इस्ट वाल एरिया हो गया लोग अगर च्छत बनाते भी हैं तो वो रेयर केस होता है लेक काफी लोग जो है इस टाइप के च्छत को यूज करते हैं इससे क्या होता है कि सीलन की problem खताम हो जाती है प्लस सारा पानी जो है पानी रुकता नहीं कहीं भी सीधे वो ड्रेन बोर्ट से होके आपका बाहर चला जाता है प्लस उसके बाद हम बात करते हैं एक हमने right side में एक client के हिसाब से है client की requirement के हिसाब से हमने यह दिया है यहाँ पर कि जो बीच वाला पार्ट होगा यह पूरा एक छोटा सा get together करने के लिए चोटी मुटी party करने के लिए चाहिए तो इसलिए हमने कुछ इस तरीके से इसको design किया है आप देख सकते हैं अब हम बात करेंगे इसके 2D plan की जो कि आपको पहले 3D में मैं दिखाने वाला हूँ दोस्तों यह हमारा 3D plan है जिस elevation के बारे में हमने अभी आपसे discuss किया यह उसी plot का 3D plan है इसमें हम आपको काफी सारी चीज़े बताने वाले हैं तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि क्या बताने वाले सबसे पहले हम इस plot के बारे में discuss करेंगे उसके बाद हम इसको rent purpose के हिसाब से कैसे floor to floor बना सकते हैं दूसरा point तीसरा point आपका कि अगर यह सिर्फ सामने से अगर open हो तो हम इसको किस तरीके से design कर सकते हैं तो चलिए हम entry से शुरू करते हैं entry हमारी यहाँ पे है यह हमारी एक main entry आ गई उसके इसके बाद हम enter करते हैं अपने lobby area में lobby का जो size कभी बड़ा है यह size आपको टूडी में पता चलेगा कि यहाँ पर हमने sofa setting दिया है और यहाँ पर हमने six-seater dining table place किया है आप चाहें तो यहाँ पर three-seater भी लगा four-seater भी लगा सकते हैं सामने आपका LCD है और यहाँ पर आपका kitchen है kitchen का counter कुछ इस तरीके से है यहाँ पर अगर आपको kitchen बढ़ाने की जुरूत पड़े तो आप यह वाला counter को increase कर सकते हैं बढ़ा सकते हैं पीछे आपका एक room है room में एक अलमारी और एक LCD आपको मिल जाता है प्लस ventilation की इसमें कमी नहीं है क्योंकि चारो साइट से window हम कहीं भी दे सकते हैं यह हमारा एक common toilet है जिसमें आप WC देख लीजिए यहाँ पर है और यहाँ पर वासबिशन है इसमें outer walls जो है वो 9 इंच के रखे हमने और internal सारे जो है और second entry यह है तो second entry जो है वो हमारी main entry हो जाएगी पर floor के लिए क्योंकि यहाँ पर गेट लगा के इसको private कर सकते हैं और यह आपका पूरा जो part होगा यह common हो जाएगा क्योंकि CD भी आपको common तरीके से एक्सेप्टेटली जा रही है और यह हर floor पो किसी को disturb किये बिना जा रही है ठीक है तो आप इस तरीके से rent purpose के हिसाब से बना सकते हैं चलिए अब हम बात करते हैं कि अगर आपका सामने से सिर्फ open हो चारो साइट और तीनो साइट से बंद हो तो आप उस तरीक उस situation में क्या करेंगे उस situation में आप यह toilet आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको यह पूरा यह length है यह दो से नौ फूट का पूरा length है यहाँ पे आपको तीन फूट का पूरा एक shaft चोड़ना पड़ेगा जिससे क्या होगा कि इस room को थोड़ी बहुत ventilation मिल जाएगी और इस bathroom को भी ventilation मिल जाएगी बाकि जो पार्ट से उन सब को थोड़ी बहुत ventilation कहीं ना कहीं से मिल रही है इस पूरे इस वाले पार्ट को जो है इधर kitchen side से ventilation मिल रही है प्लस इस drawing वाले जो पार्ट को है यहाँ पे CD के नीचे आप CD के नीचे आप window दे सकते हैं यह आपे space है तो इस तरीके से आप दो तिन तरीके से आप बना सकते हैं इस plan को चलिए अब हम बात करते हैं finally जो हमारा इसका picture से उसको देख लेते हैं उसके बाद हम बात करते हैं अपने 2D plan जिसमें सारी details होती है दोस्तों यह हमारा 2D plan है जिसमें मैं आपको सारी details, sizes, column, placement बताने वाला हूँ, जो मैंने अभी आपको costing बताई, वो costing जो है estate के हिसाब से हर state में अलग-अलग rate का हो सकता है, इस चीश को आप personally ना लें, क्योंकि हर जिके कई state में कहीं पर कोई चीश सस्ती हो सकती है, कोई चीश महेंग ही हो सकती है, कहीं पर labor महेंगा हो सकता है, कहीं पर material महेंगा हो सकता है, तो यह सारी चीशे एक जैसी नहीं हो सकती है, इसलिए आप इस चीश को अपने nearby जो भी घर बना रहा है, आप उससे क कुछ आइडिया ले सकते हैं वह कुछ आपको guide कर सकता है कि क्या cost पड़ा उस बन देगो चलिए हम entry से शुडू करते हैं इसके entry हमारी यहां पे है और यहां से अप कर रहा है हम यहां से अप करके फिर हम ऐसे जा रहे हैं और यहां पर first floor पे हम land कर जाते हैं ठीक है लेकिन इस बढ़ा नहीं सकते हैं उससे क्या होगा कि हमारा स्पेस जो है कम होता जाएगा इस सीडी की विर्थ जो है वो धाई फूट की है धाई भाई धाई की यह लैंडिंग है और यह जो एक स्टेप का जो यहां से यहां तक साइज है वो हम दस देते हैं लेकिन यहां पर यह 9 इंच है 9 इंच भी कमफर्टेवल होती है ठीक है तो यहां से हम एंट्री करते हैं अपने डाइनिंग पार्ट में तैनिंग और ड्राइंग एरिया हमारा यही है ठीक है जिसका साइज है 16 फूट 6 इंच पर 8 फूट 9 इंच का यह साइज है आप यहां पर भी देख सकते हैं और यह यहां से लेकर यहां तक इसका विर्थ है और लेंथ इसकी पाच फूट है यहां पर आपका ओपन किचेन है यह पाच फूट तीन इंच इस वाल से लेकर इस वाल तक इसकी विर्थ है और इसकी यह जो आट फूट लेंथ है वह यहां तक है अप चाहें तो इसको बढ़ा सक 3D में मैंने आपको 6-seater दिखाया है यहाँ पर 4-seater यह मैटर नहीं करता आपको जो रखना है आप रख सकते हैं उसे साफ से थोड़ी बहुत चीजे एड़ेस्ट होंगी यहाँ पर आपका LCD आ जाएगा आप 4-seater को इधर रोटेट करके भी रख सकते हैं दूसरे साइज में ठीक है अब हम बात करते हैं बेड्रूम की तो बेड्रूम का साइज जो आप देख लिए जब 12ft by 9ft का है काफी अच्छा साइज है इस में आपको यहाँ पर आलभारी मिल जाती है यहाँ पर आपको एक LCD मिल जाता है यह आपका एक common toilet है common toilet का positioning आप अपने हिसाब से कर सकते हैं इसका साइज है चार फूट एक इंच डेड़ इंच एक्छली में लेकिन हम डेड़ इंच आदा इंच को उसको यहाँ पर दिखाते हैं लेकिन यहाँ पर हम नहीं दिखा पाते हैं इसलिए उसके लिए आदा इंच के लिए कोई problem नह ही है इसलिए आप इसको चार फूट भी मान सकते हैं चार फूट एक इंच पर नौफुट का यह टॉयलेट है चलिए अब हम बात करते हैं कि अगर आप सिर्फ सिंगल फेस में प्लॉट हो तो आप यहाँ पर यह पूरा आपका शाफ्ट बन सकता है यहां से इस रूम को और इस टॉयलेट को वेंटिलेशन में लेगा ठीक है यह सारी चीज़े आपको समझ में आ गई होंगी अब हम बात करते हैं कॉलम की तो कॉलम की कहां कहां पर प्लेस्मेंट करें कॉलम आप यहां पर कर सकते हैं अप सिंगल लाइन कॉलम भी अप इसमें यूज कर सकते हैं एक यहां पर दूसरा यहां पर फिर यहां पर और में कॉलम अपका यहां पर होगा लेकिन इसके साइजेज हम इसको छे कॉलम में बना रहे हैं तो छे कॉलम में अगर बना रहे हैं तो इसके साइजेज भी हम अलग कर देंगे इसका साइज आपका हो जाएगा बारबाई इठा हैं वो आपकी 12 हो जाएगी तो इस कंडिशन में आप छे कॉलम में भी ये प्लैन बना सकते हैं उमिद करता हूं ये सारी डिटेल आप लोगों को अच्छी लगी होंगी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेर किजिए जिससे किसी की हेल्फ हो सके वीडियो देखने के लि